क्या भारत जैसे महान देश के लिए कुर्बानी देने वानों को यही मिलता है? क्या हुआ था ऐसा कि भारत के सबसे बहादूर एजेंट रवींद्र कॉशिक यानी ब्लाक टाइगर को अपनी आखरी चिठी में ऐसा लिखना पड़ा? नवींद्र कॉशिक रॉ के वन ओफ दे ब्राइटेस्ट एजेंट्स थे जिनने पाकिस्तान में रहने की ट्रेनिंग दी गई 1975 में उन्हें नभी एहमद शकीर का नाम देकर as an undercover agent इस नामाबाद भेजा गया एजेंट कॉशिक ने पाकिस्तानी आर्मी जोइन करी जहां उन्हें कुछी समय में मेजर बना दिया गया 1979 से 1983 के दौरान ब्लाक टाइगर ने हमारे देश को काफी क्रूशल इंफरमेशन दी लेकिन the situation when out of control when an undercover agent sent by raw revealed the true nature of his work पाकिस्तानी आर्मी ने उन्हें arrest करा और 20 साल की सजा सुनाई जो बाद में life imprisonment में convert कर दी गई 2001 के समय अपने अंतिन दिनों में black tiger ने कहा Had I been an American, I would have been out of this jail in three days